हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा पाँच गणित का शीतकालीन अवकाश गृह कार्य हल करेंगे। आठ जनवरी 2021 शुक्रवार को आप जो गृह कार्य करेंगे उसमें गतिविधि एक, अक्सर कहा जाता है अगर धन खो जाता है तो कुछ भी नहीं खोता है, लेकिन अगर स्वास्थ्य खो जाता है तो सब खो जाता है। फिट रहने के लिए हमारे पास स्वस्थ भोजन होना चाहिए। इन्हें अपने दैनिक आहार का हिस्सा बनाएं। निम्न तालिका में वह सब लिखें जो आप एक हफ्ते में खाएंगे। तो बच्चों, यहाँ पर एक तालिका दी गई है। आपको इस तालिका में अपने सुबह का नाश्ता, दोपहर का भोजन और रात्रि का भोजन लिखना है जो आप पूरे हफ्ते में खाएंगे। जैसे दिन सोमवार, नाश्ता गोभी का पराठा, लंच दाल रोटी दही, डिनर सब्जी रोटी। इसी प्रकार मंगलवार, नाश्ता चीला, लंच सब्जी रोटी दही, डिनर दाल चावल। आपकी सुविधा के लिए मैंने इस तालिका को अपने अनुसार भरा है। आप इस तालिका को अपने अनुसार भरेंगे कि आप पूरे एक हफ्ते में नाश्ता, लंच और डिनर में क्या-क्या खाएंगे। जो भी चीज़ें आप अपने सुबह के नाश्ता, दोपहर के भोजन और रात्रि के भोजन में खाएंगे वह दिन के हिसाब से यहाँ पर लिखकर इस तालिका को पूरी करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। गतिविधि दो, तालिका में नीचे दिए गए नोटों की लंबाई और चौड़ाई का अनुमान लगाएं। उन नोटों को मापें और अपने माप और अनुमान में अंतर खोजें। तो यहाँ पर एक तालिका दी गई है। इस तालिका में कुछ नोट दिए गए हैं, जैसे दस रुपये का नोट, पचास रुपये का नोट, सौ रुपये का नोट, दो सौ रुपये का नोट और पाँच सौ रुपये का नोट। अब आपको अनुमान लगाना है कि किस नोट की कितनी लंबाई और चौड़ाई होगी, सेंटीमीटर में लिखा जाएगा। फिर आपका माप, आप अपने बड़ों की सहायता से उन नोटों को स्केल की सहायता से मापेंगे और उसकी सही लंबाई और चौड़ाई सेंटीमीटर में यहाँ लिखेंगे। जैसे दस रुपये का नोट, मेरा अनुमान लंबाई दस सेंटीमीटर, चौड़ाई पाँच सेंटीमीटर। जब उसको मापा गया तो सही लंबाई आई बारह दशमलव तीन सेंटीमीटर और चौड़ाई आई छः दशमलव तीन सेंटीमीटर। इसी प्रकार पचास रुपये का नोट, मेरा अनुमान लंबाई बारह सेंटीमीटर, चौड़ाई छः सेंटीमीटर। जब इसको मापा गया तो सही लंबाई आई तेरह दशमलव पाँच सेंटीमीटर और चौड़ाई छः दशमलव छः सेंटीमीटर। आपकी सुविधा के लिए मैंने इस तालिका को पूरा कर दिया है। आप घर पर पहले अनुमान लगाकर तालिका भरेंगे और उसके बाद नोट को अपने बड़ों की सहायता से मापेंगे और उसकी लंबाई को लिखेंगे। तो बच्चों, आज का गृह कार्य यहाँ समाप्त होता है। आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.